जी हाँ, आपके लखी सराय का गौरम यूनिक मैथामेटिक्स टुटोरियल यूनिक मैथामेटिक्स टुटोरियल लाइब किजिए मेरे इस वीडियो को और सब्सक्राइब किजिए मेरे यूटूब चैनल यूनिक मैथामेटिक्स टुटोरियल को और वेल आइकन दबाईजे एवं देखे मेरे वीडियो आप सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दिपा कुमार भेंता और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूटूब चैनल यूनिक मैथामेटिक्स टुटोरियल तुझ तो आप लोगों को घ्रवड के दौरा जो टेन्थ के एकजाम के लिए मोडल पे पर जारिक किया गया है उसके सल्यूशन के बारे में मैं आप लोग को आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दुश्तों वीडियो शुरू करते हैं तो आज दोस्तों है हम जो चलते हैं अपने फर्स्ट प्रस्ण की ऊप। और मेरा फर्स्ट प्रस्ण है और देख सकते हैं लिखावा है कि 5 प्लस 3 0 2 है नुट बताना कि क्या है यह प्रिमे संख्या है उ प्रिमे संख्या है पुर्णाख है यह इंस persönlich कोई नहीं है तो दोस्तों आप हैं हम देख सकते हैं हम लिखऊ है 5 औister 5 न की पर्मे संख्या नंगे है dan थे को ओका है थिर जो है पुर्ण बर्गमूल नहीं निकलता है वो होता है ओपरिमे संख्या तहां जिसकते हैं कि रूट के अंदर 2 है और 2 का पुर्ण बर्गूल नहीं निकलेगा इसलिए रूट 2 क्या होगा ओपरिमे संख्या तो रूट 2 हो गया ओपरिमे संख्या और 3 हो गया परिमे संख्या क्या होता है, दोस्तों, ओ परिमे संख्या, क्या होता है, ओ परिमे संख्या, फिर आप लोग यह भी परे होंगे, कि एक परिमे संख्या और एक ओ परिमे संख्या का योगफल, एक परिमे संख्या का योगफल, क्या होता है, ओ परिमे संख्या, ओ परिमे संख्या, ठीक दोस्त संख्या तो आई दोस्तों हम लग चलते हैं परस्न संख्या टू की और और परस्न संख्या टू में यहां दिया हुआ है निमन में कौन अभाज है निमन में कौन अभाज है तो दोस्तों यह बहुत ही इजी परस्न है अभाज संख्या के बारे में आप लोग बच्पन में ही पर चुके हैं कि वा संख्या जो एक से और स्वें से कट जाता हो उसे अभाज संख्या कहते हैं कि दोस्तों वा संख्या जो एक से और स्वें से कट जाता हो उसे अभाज संख्या कहते हैं तो दोस्तों आँ देख सकते हैं लिखा हुआ है अठाइस तो यह दोस्तों एक से भी करता है यह स्वेंस से भी करता है दो से भी करता है चार से भी करता है साथ से भी करता है इसलिए अठाइस जो होगा वह अभा संख्या नहीं होगा फिर दोस्तों आँ देख सकते हैं यह दि कटेगा और अपने आप से कटेगा इसलिए दोस्तों ये क्या हो जाएगा अभाज संख्या होगा अनि 71 जो होगा वो अभाज संख्या होगा इसलिए इस प्रसन का जो मेरा अप्रिमे नहीं है। मिनों में को अप्रिमे नहीं हैं। ये कॉश्तों आप लोग परिमे और ओपनेट वाहराइं पड़ जब होता है और यादी उस संख्या और पूर्न बर्गमूल होगा निकलए। वहहता है ओसकर फर्ष्ट ओक्षन में है रूट शेवन आँ सेवन का पूर्ण बर्गमूल नहीं निखलेगा इसलिए यह ओग्षिस दोस्तों का पूर्ण बर्गमूल होता है इसलिए यह ओगा प्रिमे संख्या नहीं है तो आए दोस्तों हम लोग चलते हैं प्रस्न संख्या फोर की और प्रस्न संख्या फोर में दिया हुआ है कि निमलिखित में किस प्रमे संख्या का दसमलब परसार संथ है ठीक है दोस्तों तो आए हम लोग देखते हैं तो दोस्तों संख्या प्रसार जाज करने के लिए अब लोग को कुछ कंडिशन ध्यान में रखना होगा कि दोस्तों अगर जो संख्या प्रसार प्रसार के रूप का है और उसको को जाज करना की सांथ है या सांथ अगरती है तो दोस्तों सबसे पहला कंडिशन इसका यह है कि पी और क्यू पी और क्यू सा अभाज होना चाहिए ठीक है दोस्तों पी और क्यू सिर्फ एक से करना चाहिए किसे संख्या से नहीं करना चाहिए ठीक है दोस्तों इसके बाद इसका दूसरा कंडिशन है क्यू का अभाज गुनन खंड निकालने पर इसका अभाज गुनन खंड 2 पे पावर N और गुना 5 पे पावर N 2 पे पावर M गुना 5 पे पावर N के रूप का होना चाहिए मतलब क्योंके अभाज गुननखन में या सिर्फ दो आएगा तो ये सांथ होगा सिर्फ पांच आएगा तो ये सांथ होगा दो और पांच दोनों आएगा तो ये सांथ होगा लेकिन दो और पांच के अलावा को एक तिसरा संख्या चला आएगा तो O-santh होगा, ठीक है दोस्तों ये है will O-santh अबरति पुझाश करने का तरीका, तो दोस्तों इस परस्ट का जो answer होगा, वो answer होगा option number B. अब B क्यों होगा तो मैं आप लोग को करके दिखा दिता हूँ, 11 बटे 160 तो दोस्तों देख सकते हैं कि 11 और 160 ये दोनों 100 अभाज हैं ये दोनों के 100 अभाज है मतलब 116 जो है एक से कटेगा और किसी अन से नहीं कटेगा ठीक है दोस्तों इसको आज 160 का निकालते हैं अभाज गुननखन 160 का अभाज गुननखन तो दोस्तों इसको 2 से काटेंगे तो यहां 80 आजाएगा फिर 2 से काटेंगे तो 40 आएगा फिर 2 से काटेंगे तो 20 आएगा फिर 2 से काटेंगे तो 10 आएगा फिर 2 से काटेंगे तो 5 आएगा तो दोस्तों हैं देख सकते हैं कि 160 इक्वल टो यहां आ गया है यहां दो देख सकते हैं कि 160 का अभाज गुनन खंड दो पे पावर M गुना 5 पे पावर N के रूप का है इसलिए ग्यारा बटे 160 जो होगा वहोगा सांथ होगा सांथ होगा सांथ होगा इसलिए इस प्रस्न का जो एंसर होगा ओप्शन नमर बी तो आई दोस्तों हम लोग चलते हैं प्रस्न संख्या फाइप के और तो प्रस्न संख्या फाइप में आप लोग देख सकते हैं कि हम बोला जा रहा है कि दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समावर्तक होता है ठीके दोस्तों तो हाँ दो लगातार सम संख्यों का महत्तम समर तक निकाल कर देख लेते हैं कि कितना होता है तो दोस्तों चलिए हम सब सब पर निकालते हैं दो और चार का तो हम 2 और 4 के लगाते हैं, 2 से लगाते हैं तो बार में 1 का होगा, पूरा जो होगा कट जाएगा इसलिए अहाँ जो होगा, इसका SC अप, कितना हो एकट होगा एक दो आप, ठीक है दोस्तो तो फिर चलिए दूसरा एजाम्बं ले लेते हैं अब रिलेते हैं चार और छे का तो इसके निकालते हैं चार और छे का तो चार को पिर लगाते हैं एक बार में तो चार में छे खड़ेगा कितना आएगा तो दू आएगा फिर रहा पिर देश सकते हैं चार फिर लगाते हैं तो दो बार में कितना आएगा तो चार इकट गया पुरा और यहां भी जो होगा है वो SCF तो कितना आ गया तो 2 आ गया SCF कितना आ गया? 2 आ गया तो इससे हम लोग बोल सकते हैं कि 2 लगातार 2 लगातार सम संख्याओं का SCF जो होगा वो 2 होगा और इसका जो एंसर होगा, वो एंसर होगा option number C option number C तो आई दोस्तों हम लोग चलते हैं परस संख्याओं 6 की और परस संख्याओं 6 में यहां देख सकते हैं कि यहां लिखा गया है यदि alpha तो बीटा दिघात बोपद x square पलस x मैनस 2 के सुनियक हो तो 1 बटे alpha पलस 1 बटे बीटा का मान होगा तो दोस्तों alpha और बीटा दिघात बोपद x square पलस x मैनस 2 के सुनियक हो तो 1 बटे alpha पलस 1 बटे बीटा का मान होगा तो दोस्तों इस टाइब का परस संख्याओं को बनाने के लिए सब से पहले आप लोग को दो चीज निकालना होता है alpha पलस बीटा और alpha into बीटा तो चलिए हम लोग देख लेते हैं आपे तो हाँ x square पलस x और मैनस 2 ठीक दोस्तों जहां देख सकते हैं x square का गुनांग 1 है तो इसलिए a बराबर है हाँ 1 हो गया x का गुनांग फी 1 है इसलिए b बराबर भी कितना हो गया दोस्तों 1 हो गया और c बराबर हो गया मैनस 2 अब दोस्तों लेख जानते हैं फर्मुला alpha पलस बीटा alpha पलस बीटा बराबर हो था फर्मुला मैनस b बटे a ठीक दोस्तों ठीक हो गया मैनस 1 बटे 1 अनि हाँ हो गया मैनस 1 फिट alpha into beta alpha into beta का फर्मुला हो था c बटे a तो वहां हो गिए, माइनस 2 बटे 1, ठेको दोस्तों होगे, माइनस 2 हो गिया, ठेको निकालना है, 1 बटे alpha, plus 1 बटे beta, तो दोस्तों इसका LCM ले ले लेंगे, तो जाएगा, alpha into beta, यहाँ जाएगा, beta plus alpha, ठेको दोस्तों जाएगा, पे लिक चुली सकते हैं, हम लोग, alpha plus beta, अब आपटे alpha into beta, तो alpha plus beta यहां पर आगया है, minus 1 और alpha into beta है minus 2, अब हैं minus minus कारदेंगे, तो हां आएगा 1 by 2, क्या करते हैं तो 1 by 2, यह मेरा 1 by 2 होगा, इसका answer होगा, तो दोस्तो इस परसंग का एंसर होगा option number A आची दोस्तों हम लख चलते हैं परसंग्षा 7 की और परसंग्षा 7 में यहां दिया हुआ है कि यदि किसी समानतर सरेणी का एनमापध AN plus B है तो इसका पदांतर है इसका पदांतर है ठीक दोस्तों तो हमको निकालना इसका पदान कर, तो दोस्तों यहां पे इसका N मापद दिया हुआ है, N मापद दिया हुआ है, N बराबर, N बराबर दिया हुआ है, N पलस B, N पलस B, तो हमको निकालना है D, D equal to what? ठीके दोस्तों सबसे पर यहां निकालना दिया है, A1, तो दोस्तों यहां पे N है, तो यहां पे N है, अब यहां A1 आगिया है, A1 के N के जहाँ प्लस B, थोगा दोस्तों A पलस B, आप दोस्तों आप दोस्तों निकालना दिया है, A2, तो अब जहाँ N था, वहाँ 2 हो जाएगा तो जाएगा, A गुना 2 पलस B, A गुना 2 पलस B, तो आप निकाल लेते हैं दोस्तों, सावं अंतर, नहीं, पदांतर, तो D ब्राफ फरून ला हो जाएगा, दुसरा पद माइनस पहला पद, यहनी, A2 माइनस A1, तो जोस्तों यहां हो जाएगा, A2, A2 दियावा है, 2A पलस B, और A1 दियावा है, A पलस B, ठीके दस्तों जाएगा, 2A पलस B, अब माइनस A माइनस B, ठीके दस्तों आप पलस B और माइनस B कट गया, और 2A में से A घट एगा, तो बचेगा दस्तों, A, क्या बचेगा दस्तों, A, इसलिए इस परस्न का जो मेरा एंसर होगा, वो का एंसर नमर B, आप्शन नमर B, तो आए दस्तों हम लग चलते हैं, अब परस्न संख्या 8 की और परस्न संख्या 8 में दिया हुआ है, कि बिंदू P, 6-5 का भूज है, 6-5 का भूज है, तो दस्तों इसमें से आप लोग धान रखेगा, कि जिसकी कोई बिंदू का नियामक दिया हुआ है, 3 और 4, तो इसमें पहला नियामक, पहला नियामक को हम लोग भूज बोलते हैं, और दूसरा नियामक को हम लोग कोटी बोलते हैं, ठीक दोस्तों, पहला नियामक भूज कहलाता है, दूसरा नियामक कोटी कहलाता है, तो दोस्तों इसमें भूजराज का भूज, तो इसका संख्या 9 में यहां दिया हुआ है कि तू थरी किस पाद में है ठीक है दोस्तों तो इस परसन को बनाने के लिए आप लोग को याद रखना होगा यह थोड़ा सा ठीक है दोस्तों इसको बोलते हैं एक्स इसको बोलते हैं मुल बिंदू इसको बोलते हैं एक्स इसको बोलते हैं भाई इशकको बोलते हैं मुल बिन्दू और इसको बोलते हैं भाई-धिस ठीक है दोस्त तो इसको बोलते हैं हम tend pat इशको बोलते हैं हम लोग fondo part इसको बोलते हैं हम लोग fourth drive to तो पर्था पाद में जो भी बिंदो होगा उसका नियामक का चीन होता है पलस पलस ठीक है दोस्तों सकेंड पाद में जो भी बिंदो होगा उसका नियामक का चीन होता है माइनस पलस ठीक है दोस्तों और ठर्ट पाफ में जो भी बिंदो होगा उसका नियामा का चिन होता है माइनस माइनस और फोर्ट पाफ में जो भी बिंदो होगा उसका नियामा का चिन होता है PLUS MINUS छेकिए दोस्तों क्या होता है? PLUS MINUS तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि यहां जो BINDँ दिया हुआ है वो BINDँ दिया हुआ है 2 एर 3 कबद दिये हैं 2 एर 3 जब 2 का भी साइन PLUS है और 3 का भी साइन PLUS है ति हां हो गलत अगिया PLUS PLUS इसलिए ये बिंदू हो जाएगा दोस्तों होस्त पाद में कह जाएगा दोस्तों होस्त पाद में इसलिए इसका जो होगा answer होगा answer option number A यानि पर्थम पाद में ठेक दोस्तों